Hello friend, स्वागत है आप सभी का R K the wonder kitchen में। आज बनाएंगे दूध वाली मीठी सेवइयाँ। ये बहुत ही टेस्टी लगती हैं और बच्चों को भी खूब पसंद आती हैं। आप इसे बच्चों को नाश्ते में भी दे सकते हैं। मीठी सेवइयाँ बनाना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसे किस तरीके से बनाया जाता है। ये सेवइयाँ कई तरीके की होती हैं, इसमें थोड़ी बारीक भी होती हैं, ये मोटी वाली सेवइयाँ हैं। भगोना गरम करके हल्की आंच पे सेवइयों को भून लेंगे। सेवइयों को बिल्कुल हल्की आंच पे भूनेंगे क्योंकि ये अंदर तक अच्छे से सिक जाती हैं। आप इसमें थोड़ा सा घी डाल के भी भून सकते हैं। सेवइयाँ हल्की आंच पे अच्छे से भुन गई हैं, इनका कलर भी चेंज हो गया है। सेवइयों को भुनने के बाद एक बड़े गिलास भर के पानी ऐड कर देंगे। पानी में अच्छे से सेवइयों को पकने देंगे क्योंकि ये पानी को अच्छे से सोख लेती हैं और ये फूली फूली हो जाती हैं। सेवइयों ने पानी को अच्छे से सोख लिया है। अब इसमें एक दो हरी इलायची खोल के डाल देंगे। सेवइयों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और हरी इलायची की खुशबू भी अच्छी आती है। आधा कटोरी चीनी ऐड कर देंगे। चीनी को सेवइयों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक बड़ी कटोरी भर के दूध ऐड कर देंगे। सेवइयाँ और दूध मैंने बराबर लिया है। इसी कटोरी में मैंने सेवइयाँ ली थी और उसी कटोरी में मैंने भर के दूध लिया है। दोनों चीज़ बिल्कुल बराबर रखी हैं। सेवइयों को मीडियम आंच पे पका लेंगे और अच्छे से उबाल आने देंगे सेवइयों में। सेवइयों में उबाल आ गया है। अब इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम आंच पे और पका लेंगे और इसे अच्छे से चलाते रहेंगे। इसका दूध भी गाढ़ा हो जाएगा और सेवइयाँ बहुत ही बढ़िया से पक जाएंगी। अब गैस को बंद कर देंगे। सेवइयाँ अच्छे से पक गई हैं। अब इसे सर्व कर लेंगे बाउल में। ये देखिए कितनी बढ़िया सी सेवइयाँ बनी हैं। दूध भी इसका बिल्कुल गाढ़ा हो गया है और ये खाने में उतनी ही टेस्टी लगेंगी जितने की आपको देखने में लग रही हैं। और ऊपर से इसमें काजू बादाम आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। इस तरीके की मीठी दूध वाली सेवइयाँ आप घर में एक बार ज़रूर बना के देखें।